Hey guys, welcome to my channel और मैं हूं आपके साथ सुजाता और मैं आपके साथ शेयर करती हूं Bollywood सितारों की कुछ कही अनकही बातें, उनके इंटीमेट सीन्स के किस्से और उनके कारनामों के। तो आज हम अपनी वीडियो में आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे ही बोल्ड कंटेंट वाली फिल्मों के बारे में। Bollywood में हर साल तमाम फिल्में रिलीज होती हैं, जिसमें से कुछ फिल्में हिट हो जाती हैं और कुछ फ्लॉप हो जाती हैं, लेकिन कुछ फिल्में ऐसी भी होती हैं जो दर्शकों को काफ़ी पसंद आती हैं, जिसकी वजह होती है फिल्मों में परोसा गया बोल्ड कंटेंट। Bollywood में ऐसी कई फिल्में बनी जिसमें बोल्ड और अडल्ट सीन की भरमार है। ऐसी ही कुछ फिल्मों के बारे में आज हम आपको अपनी वीडियो में बताने जा रहे हैं। Bollywood की सबसे बोल्ड फिल्मों में जिस फिल्म का नाम शामिल है वो है कामसूत्र। इस फिल्म में सेक्स को काफी ज्यादा परोसा गया है और इसमें एक्ट्रेस ने कुछ न्यूड सीन्स भी दिए हैं। जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तो काफी बवाल हुआ था। इसके सीन्स और कंटेंट को लेकर लोगों ने आपत्ति जताई थी। साल उन्नीस सौ सत्तानबे में रिलीज हुई film Aastha in the prison of spring एक इरोटिक ड्रामा फिल्म थी, जिसका निर्देशन बासु भट्टाचार्य ने किया था। फिल्म में ओमपुरी और रेखा लीड रोल में थे। फिल्म आस्था में रेखा ने एक ऐसी महिला का किरदार निभाया था जो गरीबी के कारण वैश्यावृत्ति करने लगती है। इस किरदार में रेखा ने काफी बोल्ड सीन्स दिए और दर्शकों को ये फिल्म काफी पसंद आई थी। अभिनेता Emraan Hashmi starrer film Murder आपको याद होगी। फिल्म में इमरान के अपोजिट में एक्ट्रेस मल्लिका शेरावत थी और उन्होंने इसमें काफी बोल्ड सीन्स फिल्माए थे। अभिनेता इमरान हाशमी अपनी फिल्मों में किसिंग सीन्स को लेकर काफी मशहूर हैं और फिल्म मर्डर में इमरान मल्लिका के बीच बोल्ड सीन्स दिखाए गए हैं। फिल्म में शादी के बाद भी अपने प्रेमी से संबंध बनाने की कहानी दिखाई गई है। साल 2004 में रिलीज हुई film girlfriend Bollywood drama film थी। फिल्म में लीड रोल में ईशा कोप्पिकर, अमृता अरोड़ा, सुमित निझावन और आशीष चौधरी थे। इसका निर्देशन करण राजदान ने किया था। फिल्म गर्लफ्रेंड ने हिंदी फिल्मों में दिखाई जा रही बोल्डनेस को ही बदल कर रख दिया था। फिल्म में दो लड़कियों के बीच अफेयर दिखाया गया था और इसमें ईशा कोप्पिकर और अमृता अरोड़ा के बीच किसिंग और बोल्ड सीन्स थे। फिल्म के रिलीज होने के बाद खूब बवाल हुआ था। अभिनेत्री नेहा धूपिया स्टारर फिल्म जूली भी आज तक लोगों के जहन में होगी। साल 2004 में रिलीज हुई ये film erotic Bollywood drama film थी। इसमें लड़के बार-बार जूली का शारीरिक शोषण करते हैं। फिल्म में नेहा धूपिया ने जूली का किरदार निभाया था और उनके बोल्ड सीन्स दर्शकों को काफी पसंद आए थे। साल 2012 में आई फिल्म जिस्म 2 भी बोल्ड कंटेंट वाली इस लिस्ट में शामिल है। इस फिल्म में एक्ट्रेस सनी लियोनी ने काफी बोल्ड सीन्स दिए थे। इस फिल्म में सनी लियोनी और एक्टर randeep hooda मुख्य भूमिका में हैं। ये फिल्म सनी लियोनी की पहली फिल्म थी और इसके बाद से ही दर्शक उनके दीवाने हो गए थे। साल 2013 में आई फिल्म बीए पास में परोसे गए बोल्ड सीन्स के कारण चल गई थी। इस फिल्म का निर्देशन अजय बहल ने किया था और इसमें लीड रोल में शिल्पा शुक्ला, शादाब कमल, राजेश शर्मा जैसी स्टार्स हैं। इस फिल्म में बेहद बोल्ड सीन्स को दिखाया गया है। इसकी कहानी एक ऐसे लड़के की है जो अपनी मकान मालकिन को खुश करने के लिए उसके साथ बार-बार सेक्स करता है। साल 2014 में रिलीज हुई फिल्म रागिनी एमएमएस 2 एक एरोटिक हॉरर फिल्म थी। इस फिल्म में सनी लियोनी, साहिल प्रेम, करणवीर लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म में हॉरर के साथ साथ बोल्ड सीन्स को भी दिखाया गया था। फिल्म रागिनी एमएमएस 2 में सनी लियोनी ने बोल्ड सीन्स फिल्माए थे जो दर्शकों को काफी पसंद आए थे। तो गाइस, क्या कहना है आपको इन सब मूवीज़ के लिए, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और आगे की और वीडियोज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए BigScreen.